रे कृष्णा, आज हम देखते हैं कि किस तरह चारों तरफ पूरे संसार में लोग जो हैं किस तरह किष्ण भक्ती के पीछे नाच रहे हैं और हम सब जानते हैं कि इसके पीछे एक बहुत बड़ा योगदान है श्रीला एसी भक्ती विदान्त स्वामी महराज श्रीले प्रवपाजी का जो गौडिया वैशनव संप्रदाई के एक बहुत महान आचारिया थे इसी गौडिया वैशनव संप्रदाई में बहुत बड़े-बड़े अचारिया आए हैं जो उन्हें ने अलग-लग समय पर अलग-लग तरीके से बहुत बड़ा कंट्रिबुशन दिया है इसी तरीके से सत्रविश अताब्दी में एक बहुत बड़ी विपत्ती आखड़ी हुई थी एक बहुत बड़ा प्रशन चिन लग गया था गौडिया वैशनव सिध्धान्त के ओपर गौडिया वैशनव पूरी परमपरा के ओपर और उस वक्त हमारे एक अचारिया जिन्होंने उस विपत्ती से पूरे गौडिय वैशनव सिध्धान्त की परमपरा की जो रक्षा करी उनका तिरोभाव दिवस जो है हम अगले दो दिन में मनाने वाले हैं और उनका नाम है श्री श्री बलदेव विद्याबूशन प्रवपाजी बहुत महान बहुत विद्वान प्रगाड पंधित जो हमारी गौड़े वैशनव संपरदाय में रहे हैं बहुत ही जादे इंट्रेस्टिंग स्टोरी है तो हम उनका तिरोभाव दिवस मना रहे हैं तो उनके बारे में थोड़ा सा जानने का प्रियास करेंगे अब ये बात भी सही है कि मेरे जैसे अधम, अज्यानी, नितांत, बक्तिहीन, बुद्धीहीन, मायभद, जीव की ऐसी योग्यता नहीं है कि वो इतने महान अचारिया का नाम भी अपने मुझे उचारन कर सके उनके महान चरित्र के व्यक्तित्व के बारे में वर्णन करना तो बहुत दूर की बात है ये बिल्कुल ऐसा है, जैसे कोई छोटी सी चडिया अपनी छोटी सी चोंच में पूरा समुद्र भणने का परियास कर रही हो लेकिन हम जानते हैं कि शिलप रुपाजी नहीं हमको सिखाया है कि जब हम ऐसे महान चरित्र के बारे में, ऐसी महान विभूति के बारे में जब हम बात करते हैं चर्चा करते हैं, उनका स्मरन करते हैं, उनका शवन करते हैं तो हमारे हर्दे का शुद्धी करन होता है केवल इसी भाव को मन में रखते वे मैं परणाम करता हूँ हमारे जितने भी आचारिया रहे हैं और उनसे आशिवाद लेता हूँ ताकि उनके बारे में मैं थोड़ा सा कुछ जो अपने वरिष भक्तों के मुझसे सुना है जो भी उनके बारे में पड़ा है उसको तोते की तरह बहुत साथानी पूर्वक धीरे धीरे धोरा सको साथवाईता सावदूतं परिजन सहीतं कृष्ण चैतन्यदेवं श्री राधा कृष्ण पादाम सहगन ललिता श्रीवेशा खान वितामस्चा हे कृष्ण करूना सिंदू दीन बंधू जगत पते गोपीशा गोपीका कांता राधा कांता नमस्तते तप्तकांचन गोरांगी राधे विंदा वनेश्वरी विष्ण भानू सुते देवी पणमामी हरी प्रिये वंचकल्पत रुब्यच्चा किरपासिंदू बहेवचा पतीता नाम पावनेभ्यो वैष्ण वेभ्यो नमु नम्हा जाई श्रीकृष्ण चैतन्या प्रभु नित्यानन्दा श्री अद्वाइता गदाधर श्रीवशादी गऊर भक्तविंदा हरे क्रश्ण हरे क्रश्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे श्री प्रुपाज की जैहो तो बलदेव विद्याभूशन जी का जन्म जो है वो 1678 में उडिसा के एक छोटे से गाउं में एक बहुत बड़े भ्रहमन परिवार में उनका जन्म हुआ था उनके मातापिता के बारे में, बच्पन के बारे में बहुत जाद हमको नहीं पता है लेकिन हाँ इतना जरूर मेंशन है कि जो बच्पन से उनको पढ़ाई का बहुत शौकता तो जो व्याकरन है, नियाय है, अलंकार है, जहां सारे बच्चे खेल कूद में लगे रहते थे वो शास्तुरों को पढ़ने में जो है, उनका बहुत ध्यान रहता था, धीरे-धीरे बढ़े हुए तो उसके बाद उनकी इच्छा थी कि मैं और पढ़ाई करूँ, उनकी जो पढ़ने की प्यास थी, वो नहीं बुचपा रही थी तो वो मादवा संप्रदाय में चले गए, और वहाँ जाके उन्होंने विदान्त को, सारे वेदों को, उपनिशदों को, पुरानों को बहुत अच्छे से बढ़ा और क्योंकि बच्छपन से ही बहुत तेज थे पढ़ाई में, दिमाग बहुत तेज था, तर्क वितर्क में बहुत आगे थे, तो दीरे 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 महाँ पे बहुत बड़े विद्वान बन गए, महीं पे उन्होंने सन्यास लिया उसके बाद उनकी इच्छा हुई कि यह जो भगवान किष्ण की भक्ती है, इसको पूरे भारत में प्रचार किया जाए, तो उस भाव से वो पूरे भारत के भामन के लिए निकल गए, और जहां भी उनको मायावादी मिलते, जहां भी कोई भी ऐसा सिद्धान्त मिलता, जो कि किष्ण भक्ती से अलग है, वो महाँ पे उनको हरा कर किष्ण भक्ती की स्थापना करते चले गए, इसी तरह भ्रमन करते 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 वो पूरी में आए, पूरी में आने के बाद भी महाँ बड़े-बड़े विद्वानों को जो है उन्होंने तर्क से, वित अपर्क में आए, जब उन्होंने उनके सिध्धान्त को सुना, उन्होंने चतना महाप्रभु के बारे में उनको बहुत जिज्ग्यासा हुई उस बारे में और ज़्यादा पढ़ने की। फिर उन्होंने गौडिया वैशनव सिध्धान्त की सारे किताबे पढ़नी शुरू करी, जीवा गोस्वामी के शर्ड संदर्भा को उन्होंने पढ़ना शुरू किया, रादा दामुदर जी का संग्तों उनको साथ में मिले ही राता, तो दीरे दीरे उनके मन में जो है चेतना माप्रवब का सिध्धान्त है, मैं उससे बहुत आकरशित हूँ और ये अभी तक मैंने जितना भी कुछ पढ़ा है, इस सबसे उचा सिध्धान्त है, जो अचिंतय बेदा बेदा सिद्धानत है, उसके परति उनका बहुत आकर्षन हो गया, उन्होंने रादा दामदर जी से बोला कि मैं आपका शिष्य बनना चाहता हूँ, आपको अपने गुरु के रूप में अपनाना चाहता हूँ, तो रादा दामदर जी ने उनका बोला कि क्योंकि आप लेडी जब एक बार दिक्षा हो जाती है तो दुबारा दिक्षा नहीं ले सकते हैं अगर एक बार चार संपरदाय में किसी भी वैशनव गुरु से अगर दिक्षा हो गई तो दुबारा दिक्षा लेना जो है वो ठीक नहीं है तो रादा दामोदर जी ने उनको बोला क्योंकि आपक और वहाँ पे बहुत फॉर्मली जो है जो बलदे विद्यभुशन जी है उन्होंने गौडिय वैशनव सिध्धान्त के जो रास्ता है जो उसकी परंपरा है उसको वहाँ पे उन्होंने अपनाया अच्छे देखने वाली बात है कि राधा दामोदर गोस्वामी कौन थे ऐसे क ऐसे अचारिया थे कि इतने बड़े प्रगाड विद्वान पंडित बलदे विद्यभुशन जीन्होंने पूरे भारत में ब्रहमन करके सबको अपने तरक वितरक से अपनी विद्वत्ता से अपने शास्त्रिक प्रमानिक शास्त्रों के प्रमान से जो उन्होंने हरा दिया वो इन की शरण में आ गय है तो हम जानते हैं कि चतना महर परभु है चतना महर परभु रशिकनांद प्रभु प्रभु इतने सारे नाम हैं, अगर आप इनको याद करना चाहते हैं, तो मैं एक एक लाइन सब के बारे में बोलता हूँ, ताकि आपको याद हो सके, जो गौरीदास पंडित है, आप लगा वो इतने महान अचारिया थे, या कहलो कि इतने रसिक संत थे, कि जो उनकी निताई गुरंग कभी ये छुप जाते थे, तो विग्रह इनको ढूनने आते थे, ऐसे थे गौरी दास पंडित, यही जो विग्रह हैं, वो एक बार जाके उनके डिसाइपल, जो छोटे से बच्चे थे, उनके हिर्दे में जाके छुप गए थे, जब चारो तरफ ढून रहे थे, उनको मिल प एक रहे थे, बाद में पता चला कि उनके हिर्दे में छुप गए हैं, इसलिए उन दिसाइपल का नाम पढ़ गया हिर्दे चातनया प्रजू, इन हिर्दे चतन्या के जो डिसाइपल थे वो ते शामनन्द प्रभू, शामनन्द प्रभू कितने बड़े अचारे रहे, स् शाम सुन्दर की जो विग्रह हैं वो प्रकट करके उनको दिये थे जो आज भी विरंदवन में विराजमान है तो वो शामनंद प्रभू थे उनके शिष्य थे रसीकानंद प्रभू रसीकानंद प्रभू आप इस तरह से याद रखो कि रसीकानंद प्रभू ने इतना प्रच राधा दामुदर गो श्यांगो श्या थे राधा दामुदर गौश्वामी बहुत महान अचार्य थे और उनका संग्ब पाकर अब बलदे विद्या भूशना यह और गौडिय वैशना वो समप्रदया में आघए तो अब जो रादा दामदर गोस्वामी है उन्होंने जो बलदे विद्या भूशन है उनको विंदावन भेज दिया उन्होंने बोला कि आप विंदावन जाएं और वहाँ पे जाके भागवतम जो है वो आगे सीखें किस से सीखें विश्वनाथ चकरवती ठाकुर से क्योंकि विश्वनाथ चकरवती ठाकुर है वो उस वक्त विंदावन में सबसे गोडिय वैशनव में सबसे प्रमानिक उची गुद्दी पर विराजमान थे सबसे वरिष्ट जो वैष्णव थे गोड़े वैष्णव परंपरा में वो विष्णवाद चक्रवती ठाकुर ही थे तो आगे की शिक्षा जो है वो बलदे विद्यावुशन ने विष्णवाद चक्रवती ठाकुर के आश्र में रहकर ही प्राप्त की एक और इसमें बड़ी अच्छी कथा आती है कि हम जैसे जानते हैं कि चेतना माँ पर्भू ने नरुत्तमदाश ठाकुर के बारे में पहली बता दिया था कि आने वाले समय में एक ऐसा भक्त आएगा नरुत्तमदाश ठाकुर हैं इसी तरीके से जो शामनंद प्रभू थे उन्होंने बलदे विद्यावुशन के बारे में पहली बता दिया था एक बार की बात है कि जब वो कृष्ण का समरन कर रहे थे और करते-करते बहुत आवे शामनंद प्रभूजी ने बता दिया था और ये वो समय था जब औरंग जेब ने पूरे भारत में तरही तरही मचार रखी ती, असंख्यiemंदिरों के जो है उसने विनाष्ट कर दिया था, कितने सारे जो विग्रें हैं उनको खंडित कर दिया गया था, असंख्य ब्रामनो की हत्या कर दी गई थी, ब्राह्मनों के अंगुटे काड़ दिये जाते थे, ताकि वो जो अपनी जनेहु है उस पे गायत्री ना कर सके बैल गाड़ी में भर भर कर जो है उनके अंगुटे लाए जाते थे सैनिकों को आदेश दिया गया था कि जतने जादा जनेहु काड़ दिये जाएंगे, जतने जनेहु ब्राह्मनों को मार के जतने जनेहु वो लेकर आएंगे, वो जनेहु के वजन के बदले में उतना उनको सोना दिया जाएगा, इस तरीके से पूरे भारत में तरही तरही मच गई थी, इसी तरह जब एक बार खबर मिली कि ओरंग जेप की सेना एं जो है वो विंदावन की तरफ बढ़ रही है तो फटवर्ट से वहां के जो गोस्वामी से ब्रजवासी थे उन्होंगे विंदावन के सारे जो विग्रह हैं उनको सब फटवर्ट से वहां से हटाना शुरू किया पर उनको संरक्षन मिल सकता था तो अभी हुआ ये कि जैपूर में जब राधा गोविंदेव जी की वहां पर पूजा अर्चना शुरू हुई तो वहां पर रामानंदी जो थे संप्रदाय की लोग थे वहां पर अचारिया हुआ करते थे और उनकी गद्दी महां से बहुत राजा की ऊपर था क्योंकि उन्होंने हिंदुवों को बचाने के लिए ब्हुत काम भी किया था pernah पर प्रों को तुम पर राधा चारिया थल्प महां संप्रदाय कैसे बचाया जाए अपने लुदान को स्लपार खारः को वहां पे बहुत के आथे इसी प्रतिनों ने बहु इसी तरीके से जो वहां के राजा थे उनका इंफ्लूएंज जो गौडिय वैश्णव की तरफ भी थोड़ा था क्योंकि जो तपन मिश्रा थे पुत्र थे रगुनात भट गोस्वामी तो रगुनात भट गोस्वामी का भी इन राजाओं के ऊपर थोड़ा इंफ्लूएंज वो रजा जो थे रगुनात भट गोस्वामी का भी मानते थे तो अब हुआ ये कि वहां पे रामनंदी जो संप्रदाय थे उन्होंने बोला कि राधा कृष्ण की जो पूजा अर्चना है वो ठीक नहीं है क्योंकि जो राधा कृष्ण है उनका कभी विवाह नहीं हुआ और परंपरा की उपर प्रशन चिन लगा दिये उन्होंने कहीं सेरे से सवाल खड़े कर दी जिनका राजा के पास कोई जवाब नहीं था ठीक है राजा जो था वो इंफ्लूएंस था वो प्रभावित था लेकिन सिद्धान्त की दस्टी से वो उन सब चीजों का जवाब नहीं हम वो आगे करेंगे लेकिन जब तक ऐसा ना हो तब तक उन्होंने राधा कृषण की जो वहाँ पर राधा गोविन देव जी की जो महाँ पे अर्चना चल रही थी पूजा चल रही थी उसको रोक दिया गया और जैसे ही ये न्यूज ये खबर जो है विंदावन में पोच कि राधा गोविन देव जी की पूजा रोग दी गई है, चारो तरफ एकदम हाकार मज गया कि ऐसा कैसे हो सकता है, और जंगल में आग की तरह ये जो खबर है चारो तरफ फैल गई, उड़ीसा में और बंगाल में और अलग अलग जगाओं पे जहां पे भी राधा किशन की उ अचार्य थे वो विश्वनात चक्रवती ठाकुर थे, तो उनसे प्रात्रा की गई कि आप जो है जैपूर जाइए और ये जो एक बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो गया, प्रशन चिन खड़ा हो गया, इसका निवारन कीजिए, अब विश्वनात चक्रवती ठाकुर जो थ जाइए और आप जो है गौड़िय वैश्वनात चिद्धान्त की जो है वहाँ पर रक्षा कीजिए, तो विश्वनात चक्रवती ठाकुर ने अपने एक और जो डिसाइपल थे, किष्णदेव अचारिय कुछ और पंडितों के साथ, इनको असिष्ट करने के लिए विद्यावुषिन जैपुर पहुचे, तो वहाँ पर उनका स्वागत किया गया, क्योंकि पूरी गौड़िय वैश्वनात संप्रदाय को जो है वो एक तरसे रिपेजेंट कर रहे हैं, और वहाँ पर विचार सभा बुलाई गई, ठीक है, अब आप सोचे कि कि क्या सीन चल और उसी राज्य सभा में, जो चार वैश्वनात संप्रदाय हैं, उन सब के प्रगार, विद्वान, पंडित, जो हैं, अचारिया जो हैं, पूरी उनकी टोली जो है, वहाँ पर बैटी है, और जो इस बाद से पूरा आश्वस्त हैं, कि जो गौड़िय वैश्वनात संप्र प्रदाय जो है, वो ऐसा लगता है कि वो प्रमानिक नहीं है, आपको उसका प्रमान जो है, वो सिद्ध करना होगा, और जब तक आप उसको सिद्ध नहीं कर देंगे, राधा गोविन देजीव की पूजा अर्चना दुबारा से प्रारंब नहीं हो सकती है, तो जब वहाँ पर डिबेट शिड होने वाली थी, उससे पहले शर्त रखी गई, एक्शली जो पहले डिबेट होती थी, उससे पहले शर्त रखी जाती थी, कि अगर ये पार्टी जीती तो क्या होगा, और वो पार्टी जीती तो क्या होगा, तो बात यह है कि अगर बलदेव विद्या वो प्रमानिक नहीं है और इसका असर जो है वो केवल जैपुर तक नहीं था इसका असर केवल विंदावन तक नहीं था इसका असर पूरे भारत में होने वाला था क्योंकि अलग अलग जहां पर भी चाहिए वो बंगला देश हो चाहिए वो बंगाल हो चाहिए वो उडिसा हो जो जो भी राज्या थे, जहाँ पे राधा किशन की पूजा हो रही थी, उन सब के उपर प्रश्ण चिन खड़ावा था, तो यहाँ पे अगर बलदेव विद्यवुशन हारते हैं, तो हमेशा हमेशा के लिए राधा गोविन देव जी की राधा किशन की जो पूजा है, उसक कि वो पूरी तरीके से आश्वस्त थे कि संभव ही नहीं है कि बलेदेव विद्यविशन इसको साबित कर सके हैं कि जो गोडिय वैशनव संप्रदाय है वो प्रमानिक है आप सोचे कि कई बार जब शर्त लगती है अगर हम कुछ बहुत बड़ी बात बोलते हैं वो इसलिए ब बात बोली कि अगर तुम जीत गए तो हम तुमारे शिश्य बन जाएंगे यह बहुत बड़ी बात है वहाँ पर बोल देना और इन शर्तों के साथ जो है महाँ पर डिबेट शुरू होती है उसके बाद वहाँ पे चार अलग-लग वैशनव संप्रदाय के जो वो पंडित थ एक ऐसे प्रमान देते हैं जिनका कोई काट जो है उनके पास नहीं होता है धीरे धीरे उनके पाउं खड़ने लगते हैं उनने समझ नहीं आता है कि यह क्या चल रहा है फिर फिर पूरी ताकत से अपनी अलग-अलग तरीके से महाँ पे तर्क वितर्क रखते हैं और बलदे ठीक है लेकिन आप यह बताईए कि आपका विदान्त सूत्र उपर भाष्य कहा है ऐसा होता है कि जो प्रमानिक परंपरा होती है उनका विदान्त सूत्र के उपर भाष्य होना जरूरी है टीका होना जरूरी है भगवत गीता के उपर विदान्त सूत्र के उपर और को ही विदानतर सूत्र का जो है टीका घोशित किया है कि जो विदानतर सूत्र की कमेंटरी है वो नेचुरल जो है वो शीमत भागवतम है उसकी अलग से कमेंटरी लिखने की टीका लिखने की जुरत नहीं है तो उन्होंने इसका तरक ये दिया कि जो शीमत भागवतम है वो त श्रीमत भागवतम है वो चारो संप्रदाय के किताब है वो आपकी अकेली किताब नहीं है आपकी अगर संप्रदाय को आप यहाँ पर प्रमानिक बताना चाहते हैं तो आपका खुद का यहाँ पर टीका होना चाहिए यही पुरानी परमपरा चली आ रहे है अगर आपका टीक उनको एक प्रमानिक प्रमपरा घोशित नहीं करेंगे अब जो विदान्तर सूत्र के उपर टीका लिखना है वो हलकी बात नहीं है वो बहुत मुश्किल काम है भगवत गीता है विदान्तर सूत्र है और उपनिशद है टीका लिखा जा सकता लेकिन उसके लिए बहुत समय चाहिए जो बड़े-बड़े पंडित विद्वान होते हैं उनको कहीं-कहीं साल लग जाते हैं टीका लिखने के लिए यहाँ पर कैसे होगा यहाँ तो अभी इमीडियेट आपको बताने कि आपका टीका का है टो बड़े-बृिष्ण उनसे का कि ठीक है आप मुझे थोड़ा सा समय दीजे कुछ दिन का समय दीजे मैं इसका टीका लिखकर लेकर आता हो लेकिन बद्देव विश्ण जी उसके बाद बहुत चिंतित हो जाते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि वो जो बात वो वहाँ पे बोलके आए हैं वो संभव नहीं है तो वो रादर गोविंदेव जी के पास जाते हैं गोविन देव जी के सर के उनके चर्णों में अपना सर रख देते हैं उनसे प्रातना करते हैं कि अब माग दर्शन कीजिए यह संभव नहीं है जो मैं वहाँ पर बोल के आया हूँ यह बहुत मुश्किल, बहुत कठिन कारिया है जब उनके चर्णों पर सर रखते हैं तो उनको किसी तरह से वहाँ पर नींद आ जाती है और उनके सपने में फिर रादा गोविन देव जी आते हैं वो उनको आशिरवात देते हैं वो बोलते हैं कि तुम लिखो, मैं बोलता हूँ तुम लिखो बल्दे विद्यव उशनजी उसके बाद वहाँ पर टीका लिखना श्टार्ट करते हैं और कहीं दिनों तक बिना खाय, बिना सोय, बिना किसी चीज की परवक्ये और कुछ दिनों के बाद वो इन तीनों चीजों के ऊपर भगवद गीता के उपर, विदानत सूतर के उपर और इशोपनिशत के उपर इन तीनों के उपर जो टीका लिखकर वापस उस राज्य सवा में पहुचे जाते हैं तो वहाँ पोचकर बाकी जो संप्रदाय के अचारिया हैं, वो उनको दिखाते हैं कि उन्होंने शुरूति के उपर गोपाल अतापनी उपनिशत के उपर उन्होंने ठीका लिख दिया था, स्मृति के उपर उन्होंने गीता भूशन भाश्य उन्होंने लिख दिया था, और इसलिए उनकी का नाम दे दिया, Govinda Bhashaya है और जब Govinda Bhashaya को देखा गया तो उसमें किस तरीके से, वेदों से, पुरानों से, महांपुरानों से, उपनिश्दों से वागवतम से और अलग-अलग इतिहास से इस तरह के एक के बाद एक एक ऐसे प्रमान थे कि किसी को उनको काटने का कोई मोका नहीं मिला कुछ वहाँ पे संभव ही नहीं था कि जो उन्होंने वहाँ पे तरक रखे थे उसको किसी भी तरीके से काटा जा सके तो वहाँ पे जो चारेव संपरदाय के अचारिया थे, उन्होंने फाइनली जो है, वहाँ पे अपनी हार स्विकार की, उसके बाद उस राजे सभा में जितने भी बड़े-बड़े मंत्री गन थे, वरिष्ट नागरिक थे, बड़े-बड़े पंडित थे, विद्वान थे, स जो हम बोलते हैं, बलदेव विद्याभूशन, यह जो विद्याभूशन की उपादी है, यह वहाँ के राजा नहीं बलदेव जी को दी थी, उसके बाद जो जैसे यह खबर है, यह चारों दिशाओं में आग की तरह फैल जाती है, विंदावन पहुचती है, बंगाल, उड लग-लग राज्यों तक यह खबर जो है एकदम पहुच जाती है, और वहाँ के लोग खूब खुशी से नाच उठते हैं, वहाँ पे फेस्टिवल मनाया जाता है, लोग मिठाईया बाढ़ते हैं, नाचते हैं, गाते हैं, कि आज गोडिया वैशनव संपरदाय जो है, उसक हैं, कि हम, क्योंकि हम हार गए हैं, और हार का नियम यह था, जो डिबेट से शुरु में बनाया गया था, कि जो भी हारेगा, वो आपका शिश्य बनेगा, तो हम चारों यहाँ पे आपका शिश्य जो है, वो बनने के लिए तयार हैं, यहाँ पे जो बलदे विद्या वोशन और अपने अपनी संप्रदाय का ही प्रचार कीजिए, लेकिन अपनी जीत के उपलक्ष में उन्होंने यह बात जरूर रखी, कि अगर यहाँ पे विजे गोपाल जी की जो राधा किशन के स्वरूप हैं, अगर उनकी पूजा अर्चना सबसे पहले की जाएगी, तो उनको प्रसनता होगी, पहले उनकी पूजा हो, उसके बाद नरायन की है, जो बाकी जो विग्र हैं, उनकी पूजा हो, तो चारों संप्रदाय के जो अचार्य थे, उन्होंने इस बात को स्विकार किया, और आज भी ऐसे ही है कि जैपुर में जो सबसे पहले पूजा की जाती है, आरती करी जाती है, वो विजे गुपाल जी की की जाती है, और फिर इस तरीके से अपनी जीत का विजे पता का जो है, वो लहराते वे, जो हमारे बलदे विद्यवूशन जी हैं, वो विंदावन में वापिस लोटते हैं, विंदावन में उनका भव्य स्वागत होता है, पे अचारिय अगन हैं, अलग-लग संप्रदाय के भी जो लोग हैं, वो सब उनका बहुत अच्छे से स्वागत करते हैं, वहाँ पे बहुत बड़ा फेस्टिवल रखा जाता है, वहाँ पे चार तरफ मिठाईयां जो हैं, प्रशाद जो है, वो बाटा जाता है, और उसके बाद बलदेव विद्याभूशन जी को, जो राधा शाम सुंदर की जो विग्रह हैं, जो शामनंद प्रभू जी का मैंने आपको बताया था, कि शामनंद प्रभुजी को राधा रानी ने अपने हिर्दर से पकट करके इन विग्रहों को दिया था तो इन विग्रहों की सेवा के लिए जो है बलेदेव विद्यभूशन जी को नुक्त कर दिया जाता है अच्छा हुआ ये कि जो बलेदे विद्या भूशन थे वो कुछ समय जैपूर में रहे थे और वहाँ पे उन्होंने रादा गोविन देव जी का शिंगार किया था अब रादा गोविन देव जी के बड़े विग्रह हैं तो उनको शिंगार करने में बड़ा अच्छा लगता था और जो रादा शाम सुंदर जी है ये बहुत छोटे से विग्रह है तो ये अपनी इच्छा से पूरा शिंगार नहीं कर पाते थे जैसी उनको ड्रेस पहिनानी है जैसा उनको शिंगार करना है क्योंकि जो छोटे विग्रह होते उसमें शिंगार जो है वो एक थोड़ा लिमिटीड होता है तो उनका जो सैटिस्फेक्शन है वो उनको नहीं मिलता था इसलिए उन्होंने कि वहां के जो गोश्वामिस थे उ रचना की मैं थोड़े दिन पहले पढ़ रहा था लगबग 21 गरंत अभी भी ऐसे हैं जो उनके द्वारा लिखे गए हैं और अभी भी वो अविलेबल हैं और ऐसा करते करते नभे की आयू में 1768 में उन्होंने जो है भगवान की भगवान श्री किष्णिक नित्य लीला में उ महाँ पर गुफा है नीचे जाके एक रास्ता जाता है उस गुफा में जो शामन अंदर प्रभु हैं वो भजन करा करते थे उसी गुफा में बैट कर जो हमारे बलदेव विद्यपुष्ण जिये उन्होंने बहुत सारे गरंत लिखे हैं आप अगली बार जब भी हमाँ जा गौडिया वैशनव चूडा मनी जो हैं श्रीला बलदेव विद्या भूशन जी प्रभुपाज जी इनका कितना बड़ा जो है कंट्यूबिशन है वो हमारी गौडिया वैशनव परंपरा के अंदर रहा है जब हम ऐसे महान वीभूतियों के बारे में पढ़ते हैं कि हमारी पड़ंपा में ऐसे एक से बढ़कर एक विद्वान जो हैं अचारिया रहे हैं तो बहुत गर्व के अनुब होती है बहुत संतुष्टी होती है बड़ा confidence आता है कि हमारा जो सिद्धान्त है वो कितना प्रमानिक है कितना शास्त्रों के उपर वेदों के उपर पुरानों के उपर उपनिश्यदों के उपर बेज़्ट है हमारी संप्रदाय में कैसे-कैसे विद्वान, पंडित, प्रगाड़, पंडित जो है वो हमारी संप्रदाय में रहे हैं तो हम यहाँ पे जो है आज के दिन बलदेव विद्याभूचैन जी के श्री चर्णों में अपना सर है धीरे धीरे आगे बढ़ पाएं अंत में आप सभी वैश्णवों के शी चर्णों में सर रखकर मैं प्रातना करता हूं कि मेरे बोलने में जो भी तूटी रह गई हो आप करप्या करके उसको मुझे माफ कर दीजे और जो बात का सार है उसको पकड़ने का प्रयास कीजिए श